अब मैं आपको बता हूँ है excess pressure inside a soap bubble ये start करने से फ़यले सबसे फ़यले हमा dirV हम आपको बताता हूँ कि कोई भी bubble हो चाहे soap हो या कोई भी bubble हो तो उसके découvrir है प्रेशर पीवन है और यहांपे drives r t2 है तो क्या होगा कि अगर हम मानें कि बहार pressure p2 है यह pressure की वैसे कुछ forces लग रही होंगी इसके ओपर अंदर की तरफ ठीक है इस direction के अंदर और अंदर की तरफ भी लग रही होंगी P2 की वैसे P1 की वैसे अगर P2 is greater than P1 तो उसके इसके अंदर क्या होता कि यहाँ पर net force अंदर की तरफ आती और यह bubble जो हमारा collapse कर जाता है बड़े बोबल collapse नहीं करता वो क्यों नहीं करता क्योंकि अगर मैं किसी यहां से अगर दोनों साइट थीटा अंगल पर चेक करूं टेंशन कितनी होगी टी इस डिरेक्शन के अंदर टी इस डिरेक्शन के अंदर ओके और इन दोनों टी कट कॉंपोनेंट यह वाला और यह वाला यह तो cancel out हो जाएगा है निट कितना इधर बचेगा इधर बचाक। और कोच टीक है तो एक तरह से मैं कह सकता हूं यहां से लेकर यहां तक के याणि यहां तक के पूरे पार्ट पर नेट टेंशन अंदर की तरफ आएगे, इस नेट टेंशन अंदर की तरफ आई, तो इसका मतलब फोर्स उपर की तरफ आई, इसका मतलब क्या हुआ, कि P1, अगर यहां पर P1 था और यहां पर P2 था, तो P1 into A is equals to P2 into A plus, अगर यहां पर भार P2 था, plus force due to tension, okay, this is nice, Now, force due to tension, इसकी value तो positive है, यह positive क्यों है, क्योंकि जो हमने direction लिये, वो सही है, यानि वो कभी भी direction उल्टी नहीं हो सकती, यह जो net tension है, इस पूरे part पर, यह कभी भी नीचे की direction में नहीं आ सकती, तो if this is positive, तो P1 की value should be greater than P2, ठीक है, और यह अगर यह वाली condition satisfy होगी, तब ही हमार bubble sustainable होगा, इससे हमारा क्या conclusion निकला कि P1, यानि pressure inside the bubble, should be greater than P2, शिर्फ उसी case में हमारा bubble, bubble रह पाएगा, मैं आपको बताता हूँ, in case of so bubble, excess pressure कितना होता है, tension की वैसे forces लग रही होगी, और यह pressure लगा रहा होगा, अब surface tension force कितनी होगी, क्योंकि so bubble है, so bubble की 2 surfaces होती है, ठीक है एक अंदर वाली और एक भार वाली, अपका पानी का bubble होता है, तो वो अंदर से पूरा field होता है, इसलिए सुर्फ उसकी एक ही surface होती है, यानि भार वाली, but so bubble की होता है, अंदर से भी खाली होता है, और भार से भी खाली होता है, तो एक तरह से उसकी 2 surfaces बन गई, एक अंदर वाली और एक भार वाली तो उसकी वाज़े से tension force कितनी लगेगी 2T into 2 pi r 2 pi r उसकी length हो गई ठीक है into 2T now force due to pressure difference यानि अंदर वाले और भार वाले का difference कितना होगा del p into pi r square okay किसी भी ring ले तो उसका del p into pi r square pi r square surface area now these forces should be equal जैसे मैं आपको यहां पर बताया यह क्या हुआ था यह del p into a this should be equal to force due to tension एक तरह से वही चीज़ है तो यहां से आपका del p की value आजएगी which comes out to be 4T by r तो एक slope bubble के case के अंदर pressure difference कितना होता है 4T by r अगर आप inside a liquid drop देखें तो क्या है कि अगर यह बाहर से filled है और अंदर एक पानी का air bubble है अगर अंदर pressure p1 और भार p2 है तो क्यूंकि इसके अंदर दो surfaces जो है यहां पर same equation use होंगी ठीक है बट यहां पर surface एक है तो यह 2T की जगा यहां पर T आएगा तो उससे क्या आया del p की value आपकी आगई 2T by r अगर आप calculate करके देखेंगे तो simply आपकी आई 2T by r